हेलो दोस्तों, फिर से एक बार आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल GS Academy पर। I hope आप सभी लोगों ने चैनल सब्सक्राइब कर दिया होगा, लाइक भी कर रहे होंगे प्रॉपर और शेयर भी कर रहे होंगे, क्योंकि इस वीडियो पे टॉपिक वाइज एक एक टॉपिक कराया जा रहा है। इसके बाद एमसीक्यू तो होंगे ही होंगे, उसकी टेंशन आप ना लें, और प्रीवियस ईयर भी कराए जा रहे हैं। तो I hope आपको पसंद आ रही होंगी वीडियो। तो आज जो हमारा टॉपिक रहने वाला है, सब्जेक्ट टॉपिक भूगोल। इससे पहले जो टॉपिक थे हमारे हिस्ट्री था और इंडियन नेशनल मूवमेंट थे, वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम जियोग्राफी देखेंगे, ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है। इसमें हम जो जो हमारे पैट के सिलेबस में दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग सारा कुछ कवर कर लेंगे, ज़्यादा समय इसमें नहीं लगेगा, ठीक है। इसके बाद इकोनॉमिक्स, पॉलिटी और जो जो टॉपिक का सब्जेक्ट आ रहे हैं वो हम कंप्लीट कर लेंगे। जब तक एग्जाम होगा आपकी जीएस बहुत अच्छी हो जाएगी तब तक, ठीक है। रिवीजन आप करते रहें, कराने का, इस पे कराने का काम हमारा है, ठीक है। तो आज जो हम देखेंगे भारत का भूगोल देखेंगे, उसमें भी क्या देखेंगे, भारत का जो भौतिक भूगोल है उसमें नदियाँ और हिमालय की नदियाँ और अरब सागर में जो गिरती हैं, बंगाल की खाड़ी में जो गिरती हैं, प्रायद्वीपीय नदियाँ, ये सारी कुछ देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की अपनी वीडियो। क्या रहने वाला है आज भारत का भौतिक भूगोल। सबसे पहले नदियाँ। भारत नदियों का देश है। भारत के आर्थिक विकास में देश की नदियों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। नदियाँ यहाँ प्राचीन काल से ही मानव के जीविका का साधन रही हैं, ठीक है। देखिए, उत्पत्ति के आधार पर भारत में जो नदियों का विभाजन किया गया है वो दो वर्गों में किया गया है, ठीक है। सबसे पहले हिमालय की नदियाँ जो डायरेक्ट हिमालय से निकलती हैं, ग्लेशियर से, ग्लेशियर जो पिघलते हैं वहाँ से, और दूसरी हैं प्रायद्वीपीय नदियाँ। प्रायद्वीपीय नदियाँ जो होती हैं इन्हें मौसमी भी कहा जाता है, क्योंकि जब बारिश होती है तभी ये नदियाँ बहती हैं अच्छे से, और बारिश नहीं होती है तो ये सूख जाती हैं। हिमालय की नदियाँ हमेशा चलती हैं। हिमालय की नदियों को तीन प्रमुख नदी तंत्रों में बांटा गया, एक सिंधु नदी तंत्र, एक गंगा नदी तंत्र, एक ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। सबसे पहले हम देखते हैं सिंधु नदी तंत्र। इसके अंतर्गत सिंधु व उसकी सहायक नदियाँ झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज, पंचनद शामिल हैं, ठीक है। सिंधु तिब्बत के मानसरोवर झील के निकट निकट बोखरचू ग्लेशियर से निकलती है। यह 2880 किलोमीटर लंबी है। विश्व की सबसे बड़ी नदियों में से भी एक है ये। इसकी भारत में जो लंबाई है वो 1114 किलोमीटर है। दक्षिण पश्चिम की ओर बहते हुए कराची के पूर्व अरब सागर में गिर जाती है। इसकी सहायक नदियों की बात करें तो झेलम है। ये सिंधु की सहायक नदी है जो कश्मीर घाटी के दक्षिण पूर्व भाग में पीर पंजाल पर्वत की पदस्थली में बैरी नाग झरने से निकलकर 212 किलोमीटर की लंबाई में उत्तर पश्चिम दिशा में प्रवाहित होते हुए वुलर झील में मिल जाती है। श्रीनगर झेलम नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है। आगे बात करते हैं, इसे पाकिस्तान में नीलम कहा जाता है। इसके बाद चेनाब आती है, सिंधु की विशालतम सहायक नदी है। यह चंद्र और भागा नामक दो नदियों के रूप से निकलती है। ये दोनों नदियाँ मिलकर चेनाब कहलाती हैं। भारत में इसकी लंबाई ग्यारह सौ अस्सी है। रावी नदी हिमाचल प्रदेश से निकलती है, कांगड़ा ज़िले रोहतांग दर्रे के समीप से। इसकी लंबाई 725 किलोमीटर। इसके बाद ब्यास, इसकी लंबाई 470 किलोमीटर। सतलज की सहायक है। इसका उद्गम स्थल जो है कुल्लू पहाड़ी के निकट रोहतांग दर्रे के ब्यास कुंड में है, ठीक है। सतलज नदी देखते हैं, यह मानसरोवर मानसरोवर झील के समीप स्थित राकसताल झील से निकलती है। शिपकिला दर्रे के पास से ये भारत में प्रवेश करती है। यह एकमात्र नदी है जो हिमालय के तीन भागों को काटती है। इसका जो लंबाई है इसकी भारत में एक हज़ार पचास किलोमीटर, ठीक है, याद रखेंगे। गंगा नदी तंत्र के बारे में बात करते हैं। गंगा नदी भागीरथी तथा अलकनंदा नदियों का सम्मिलित स्वरूप है जो देवप्रयाग में देवप्रयाग के निकट मिलकर गंगा कहलाती है, ठीक है। गंगा नदी का प्रमुख स्रोत जो है उत्तराखंड के में स्थित गंगोत्री हिमनद है। गंगा नदी की सबसे अधिक लंबाई उत्तर प्रदेश में है। बांग्लादेश में इसे पद्मा नदी से जाना जाता है, पद्मा नदी के नाम से, ठीक है। गंगा नदी की भारत में लंबाई जो है पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर है और यह भारत की सबसे लंबी नदी भी है, सबसे पवित्र नदी भी है और राष्ट्रीय नदी भी इसे ही घोषित किया गया है। सहायक नदियों की बात करें तो रामगंगा नदी, यह नदी गैरसैंण के निकट कुमाऊं हिमाचल में स्थित गढ़वाल की पहाड़ियों से निकलती है। इस नदी की लंबाई 600 किलोमीटर है। खून इसकी प्रमुख सहायक नदी है। आगे देखते हैं, दूसरी जो इसकी सहायक नदी है शारदा नदी। यह नदी नेपाल हिमालय में स्थित मिलाप हिमनद से गौरी गंगा नाम से निकलती है, जो भारत नेपाल सीमा पर काली नदी के नाम से जानी जाती है। इनके बारे में इतना डिटेल नहीं पूछा जाता है, आप केवल इनके नाम याद कर लें। फिर गंडक नदी, कोसी नदी, महानंदा, केन, सोन, दामोदर, यमुना। यमुना पूछी जाती है, गंगा की सबसे लंबी व सबसे पश्चिमी सहायक नदी है, जो बंदर पूंछ है के पश्चिमी ढाल पर स्थित यमुनोत्री हिमनद से निकलती है। यह गंगा के समानांतर प्रवाहित होती है, प्रयाग इलाहाबाद में गंगा से मिल जाती है। इसकी जो लंबाई है तेरह सौ सत्तर किलोमीटर है। इसके बाद एक और है चंबल नदी। यह मध्य प्रदेश के महू के समीप स्थित मालवा पठार से निकलती है, अंत में इटावा के समीप यमुना से मिल जाती है। ये अपनी उत्खात भूमि के लिए प्रसिद्ध है। उत्खात भूमि को बीहड़ कहा जाता है। इसकी लंबाई नौ सौ पैंसठ किलोमीटर है। बनास, मेज, पार्वती, क्षिप्रा इसकी सहायक नदियाँ हैं।
आगे देखते हैं ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। ये विश्व की सबसे लंबी नदियों में से एक है। इसका अववाहन अववाह तंत्र जो है तीन देशों में है, तिब्बत, चीन, भारत और बांग्लादेश। यह भारत में तेरह सौ छियालीस किलोमीटर की लंबाई में प्रभावित होती है। यह कैलाश पर्वत श्रेणी के दक्षिण में मानसरोवर मानसरोवर झील के निकट चे चेयायुंग डुंग ग्लेशियर से निकलती है। ब्रह्मपुत्र का ज़्यादा हिस्सा तिब्बत में है, चाहे इसे सांगपो कहा जाता है। इसकी दो सहायक नदियाँ हैं, दिबांग व लोहित, जिनके मिलने से इसका नाम ब्रह्मपुत्र पड़ा। बांग्लादेश में इसका नाम जमुना है। ब्रह्मपुत्र में तीस्ता आदि नदियाँ मिलकर अंत में पद्मा <coughs> सॉरी गंगा से मिल जाती हैं। अब बात करते हैं प्रायद्वीपीय नदियाँ। प्रायद्वीपीय नदियाँ चौड़ी, लगभग संतुलित व उथली घाटियों से होकर बहती हैं। प्रायद्वीपीय क्षेत्र में अधिकांश नदियाँ पूर्व की ओर प्रभावित होती हैं, क्योंकि इनका मुख्य जल विभाजक पश्चिमी घाट है। ये नदियाँ दो भागों में विभक्त होती हैं, एक बंगाल की खाड़ी में और एक अरब सागर में गिरने वाली। सबसे पहले हम देखते हैं कौन कौन सी नदियाँ हैं जो बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लिया जाता है, इनमें से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो याद होना चाहिए आपको स्वर्णरेखा नदी। यह नदी रांची में, रांची के दक्षिण पश्चिम पठार से निकलती है, बालासोर के निकट बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। इसकी लंबाई जो है तीन सौ पचानवे किलोमीटर। महानदी गोदावरी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी, वृद्ध गंगा भी इसी को बोला जाता है। महाराष्ट्र के त्र्यंबकेश्वर से इसका उद्गम माना जाता है, ठीक है। उसके बाद कृष्णा नदी है, कावेरी नदी है, पेन्ना नदी है, बैगी नदी है। ये सारी नदियाँ जो हैं बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। अरब सागर में कौन कौन सी गिरती हैं? नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है? अमरकंटक के पठार से ये निकलती है। यह तेरह सौ बारह किलोमीटर की लंबी है। इसके बाद तापी या ताप्ती नदी, साबरमती नदी, माही नदी, ये कर्क रेखा को दो बार काटती है, इसे याद रखेंगे आप, माही नदी। लूनी नदी, ये जो नदियाँ हैं ये अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ हैं, तो ये आपको याद रखना है। अब नदियों की घाटी की बात करते हैं। हिमालय समानांतर श्रेणियों में से निर्मित है। इन्हें कश्मीर घाटी, दून घाटी, कांगड़ा व कुल्लू घाटियाँ, भागीरथी घाटी व मंदाकिनी घाटी आदि अनेक नामों से या अनेक घाटियों द्वारा प्रक्षेपित किया जाता है। ये पर्यटकों के आकर्षण के स्थान है व यहाँ जनसंख्या व का जमा भी पाया जाता है। कुल्लू घाटी हिमाचल प्रदेश के धौलाधार और पीर पंजाल श्रेणियों में के मध्य अवस्थित है। नेलांग घाटी भारत के उत्तराखंड राज्य में स्थित है। कुल्लू घाटी हिमाचल प्रदेश के धौलाधार और पीर पंजाल श्रेणियों के मध्य, नेलांग घाटी भारत के उत्तराखंड में। मरखा घाटी लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश की प्रसिद्ध घाटी है। समुद्र तल से चौबीस सौ अड़तीस मीटर की ऊंचाई पर है। पूर्वोत्तर राज्य नागालैंड के पीछे जूकू घाटी स्थित है, ठीक है। आगे देखते हैं।
सांगला घाटी किन्नौर हिमाचल प्रदेश में है। यूथांग घाटी गंगटोक सिक्किम की राजधानी। शांत घाटी केरल में। इससे क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, शांत घाटी या साइलेंट वैली कहाँ स्थित है, तो केरल में। भूजल संसाधन की बात करते हैं। भूजल वह जल होता है जो चट्टानों और मिट्टी से, मिट्टी में रिस जाता है और भूमि के नीचे जमा हो जाता है। जिन चट्टानों में भूमि ये भूजल जमा होता है उन्हें जलभृत, बजरी, रेत, बलुआ पत्थर या चूने पत्थर आदि से बने होते हैं। ये इन चट्टानों के नीचे, इन चट्टानों से पानी नीचे बह जाता है, जो चट्टानों को पारग, पारगम, पारगम्य बना देता है। जलभ्रंतों में जिन जगहों पर पानी भरता है वे संतृप्त जोन कहलाते हैं। सतह पर जिस गहराई पर पानी मिलता है वह जल स्तर कहलाता है। जल स्तर जमीन के नीचे एक फुट अथवा उतला भी हो सकता है और कई मीटर गहरा भी हो सकता है। भूजल का भूमिगत जमाव इस संसाधन की क्षमता व अपरिवर्तनीय निम्नीकरण के प्रति उसकी संवेदनशीलता को स्पष्ट करता है। भारत में जल जमाव को निम्नलिखित श्रेणियों में बांटा जा सकता है। प्रायद्वीपीय भारत में कठोर चट्टान वाले जलभ्रंत। भारत के समूचे जलभराव क्षेत्र का पैंसठ परसेंट भाग कठोर चट्टानों वाला है। इनमें से अधिकतर मध्य प्रायद्वीप भारत में है, जहाँ की भूमि कठोर चट्टानों से निर्मित है। इन जलभ्रंतों का पानी दोबारा भरने योग्य नहीं रहता है। निरंतर प्रयोग किए जाने के कारण अंततः ये सूख भी जाता है, ठीक है। सिंधु गंगा मैदानों में कहारी जलभ्रंत, ठीक है। उत्तर भारत में गंगा और सिंधु के मैदानों में पाए जाने वाले इन जलभ्रंतों में पानी के संग्रहण की अद्भुत क्षमता है, इसलिए इन्हें जलपूर्ति का बहुमूल्य स्रोत माना जाता है। समूचे देश में शुद्ध वार्षिक भूजल की उपलब्धता तीन सौ अट्ठानवे अरब क्यूबिक मीटर है, तीन सौ अट्ठानवे अरब क्यूबिक मीटर है। देश के वार्षिक भूजल संसाधन में वर्षा का योगदान अड़सठ परसेंट रहता है। अन्य स्रोत जो हैं जैसे नहरों में रिसाव, सिंचाई के दौरान पानी वापस लौटना, टैंक, तालाब, जल संरक्षण जैसी संरचनाओं संरचनाओं का दोबारा भरना आदि की हिस्सेदारी जो है बत्तीस परसेंट है। आगे बात करते हैं। दिल्ली, हरियाणा, पंजाब और राजस्थान राज्यों में भूजल भूजल विकास का स्तर बहुत अधिक है, जहाँ भूजल विकास सौ परसेंट से अधिक है। इसका अर्थ यह है कि इन राज्यों में वार्षिक भूजल उपयोग वार्षिक भूजल पुनर्भरण से अधिक है। भूजल निकासी व उपयोग, भूजल के अत्यधिक उपयोग और संरक्षण के संकट की ओर भूजल, भारत में भूजल के अत्यधिक उपयोग और संरक्षण के संकट की ओर तेजी से भारत बढ़ रहा है। भारत में भूजल की अपेक्षा सतही जल की उपलब्धता अधिक है, फिर भी भूजल की विकेंद्रित उपलब्धता के कारण आसानी से प्राप्त किया जा सकता है।
भारत की कृषि और पेयजल आपूर्ति में उसकी हिस्सेदारी बहुत बड़ी है। निष्कासित भूजल का 48 परसेंट हिस्सा सिंचाई के क्षेत्र में प्रयोग होता है, ठीक है। इसके बाद घरेलू उपयोग का स्थान आता है, जो भूजल का नौ परसेंट है। भूजल का दो परसेंट हिस्सा उद्योगों में उपयोग किया जाता है। शहरों के जल की पचास परसेंट और गाँवों के जल की पचासी परसेंट घरेलू आवश्यकताएँ भूजल से पूरी की जाती हैं। भूजल के माध्यम से सिंचाई भी की जाती है। भूजल का सबसे अधिक उपयोग सिंचाई के लिए होता है। देश देश में सिंचाई के मुख्य साधनों में नहरें, टैंक, कुएँ, ट्यूबवेल, इन सभी जल स्रोतों में भूजल की बहुत बड़ी हिस्सेदारी है। कुएँ खासतौर पर खुदाई किए गए उथले ट्यूबवेल और गहरे ट्यूबवेल सिंचाई के लिए इकसठ परसेंट जल उपलब्ध कराते हैं, जबकि नहरें चौबीस पॉइंट पाँच परसेंट और जो ट्यूबवेल वगैरह हैं वो इकसठ पॉइंट छः परसेंट उपलब्ध कराते हैं। तो ये थी हमारी आज का नदी तंत्र और आपकी नदी घाटी और भूजल। कल से हम, कल हम ये देखेंगे पर्वत पहाड़ियाँ और हिमनद। तो आज इतना ही रहने देते हैं, इतना पढ़िए आप, अच्छे से रिवाइज़ कीजिए। इसके बाद मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए बाय।